तो दोस्तों ये है हमारे पास आज चार बेस्ट कैमरा स्मार्टफोन और ये हमारे पास दो सीरीज है वीवो की, एक V29 सीरीज और V30 सीरीज। यहाँ पे V29, V29 Pro और V30 और V30 Pro। बाकी आज हम लोग इन चारों फोन का कैमरा टेस्ट करेंगे और जैसे कि आप जानते हो कि चारों में कैमरे अच्छे हैं, तो प्राइस रेंज की बात करें तो वो भी सेम है। तो आज देखेंगे इन V सीरीज में V29 हो या V30, दोनों में कौन सा सही है और प्राइस रेंज के हिसाब से कौन सा बेटर है। चार फोन भाई ये काफी रिकमेंडेड वीडियो है, काफी ज्यादा कमेंट आ रहा था, तो इसलिए इस वीडियो को बनाना भाई बनता है। तो वीडियो काफी इंफॉर्मेटिव है। V29, V29 Pro में कलर बूस्टिंग वाली चीज थी थोड़ा, लेकिन क्या V30 और V30 Pro में ये चीजें सब कुछ टेस्ट करेंगे डिटेल में। तो वीडियो काफी इंफॉर्मेटिव, चलते हैं सीधा वीडियो पर।
ये वीडियो शूट रहा है इसके बैक कैमरे से 4K आपको चारों फोन में देखने को मिलता है। बस यहाँ पे प्रो सीरीज में आपको 4K 60 का ऑप्शन, कलर टोन स्काई वगैरह बहुत ही ज़्यादा सिमिलर है। अगर मैं स्किन टोन की बात करूं, यहाँ पर भी सिमिलरिटी काफ़ी ज़्यादा है, लेकिन स्किन टोन रियल जो है V30 और V30 Pro में ही आ रहे हैं। Colour boost V29, 29 Pro में हल्का सा हो रहा है, लेकिन यहाँ V30 सीरीज जो है वो काफ़ी अच्छे से बैकग्राउंड को मतलब उतना कलर बूस्टेड नहीं कर रहा है। ये स्किन टोन की बात करें तो डार्क हो जाता है थोड़ा कभी V30 सीरीज में, लेकिन अगर डायनेमिक रेंज की यहाँ पर बात करूँ, यहाँ पे एक चीज़ आप नोटिस करोगे, V29 सीरीज दोनों है प्रो वाली, आपको थोड़ा सा फॉग सा दिखेगा पेड़ों पर, जो कि साफ क्लियर नहीं दिख रहा है। लेकिन वहीं V30 जो है वहां पे बैकग्राउंड को काफ़ी अच्छे से बैकग्राउंड को क्लियर वीडियो को शूट कर रहा है और यहाँ पे थोड़ा सा डार्क ले रहा है V30, 30 Pro थोड़ा ठीक है। स्किन टोन की बात करें, चारों फोर स्किन टोन अच्छी लेते हैं, रेड टोन का प्रॉब्लम नहीं है और आपको काफ़ी सही टोन वगैरह मिल जाता है, कलर और डिटेल। लेकिन यहाँ पे मुझे स्किन टोन बेटर जो लगी है V30 सीरीज की, बहुत ही ज़्यादा नेचुरल साइड, आपको ऐसा नहीं लगेगा कोई फिल्टर वाली फोटो या वीडियो आप शूट कर रहे हो, जैसा कि V29 में कभी कभी हो जाता था। और ये है, अगर मैं कलर की बात करूं, चारों कलर एग्जैक्ट सेम ही मुझे देखने को मिले, बहुत ही ज़्यादा सिमिलरिटी, लेकिन स्काई में आपको चेंज देखने को मिलेगा। V30 सीरीज में बहुत कम है, 19-20 का फर्क है, लेकिन हाँ थोड़ा मिलेगा। अगर वहीं बात करूं मैं कलर्स की, क्लोज अप शॉट थोड़ा सा लेता हूं तो डिटेल में कलर में बहुत सही है, ज़्यादा आपको फ़र्क ये मतलब आप बता नहीं पाओगे किसका वीडियो कौन से फ़ोन से लिया गया। अगर मैं OIS की बात करूं 4K में, तो 4K में OIS उतना बेटर काम नहीं करता। अगर आप 4K 60 पर वीडियो शूट कर रहे हो तब तो OIS मुझे नहीं लगता कि काफ़ी अच्छा काम कर रहा है। देख सकते हो V29 और 30 Pro में, 29 Pro में दोनों में 60 है, लेकिन OIS उतना बेटर काम नहीं कर रहा। लेकिन जहां पे 4K 30 का ऑप्शन है वहां पे थोड़ा स्टेबल वीडियो रहता है, लेकिन 60 वाले सीन में भाई उतना स्टेबल नहीं होता, ये मैंने खुद देखा है। अब चलते हैं स्टडी मोड ऑन करते हैं। ये OIS ऑन है चारों में। अब अगर आप दौड़ते हुए वीडियो बनाने वाले हो, यहाँ पे मुझे लगा कि V30 में थोड़ा बेटर फुटेज मिल रहा है बाकी फ़ोन के मुकाबले, क्योंकि मैंने एक चीज़ और नोटिस किया, V30 सीरीज़ में अगर स्टडी मोड OIS ऑन करोगे 1080 पे आपको 30 FPS मिलता है, बाकी में OIS ऑन करने पे 60 मिल जाता है ये तीनों में, लेकिन V30 में सिर्फ 30 मिलता है, 1080 पे 30। उस हिसाब से मुझे उसका स्टेबल ज़्यादा लगा है फुटेज। चलते हुए वीडियो बनाते हो तो चारों के फुटेज मुझे काफ़ी अच्छे, काफ़ी स्टेबल लगे हैं OIS के मामले में। बाकी दौड़ के भी बनाते हो तो वहाँ पे आपको V30 सीरीज़ थोड़ा बेटर काम करेगी, बाकी V twenty nine twenty nine pro thirty pro सब सिमिलर काम कर रहे हैं, कुछ ज़्यादा उतना फ़र्क नहीं है। लेकिन हाँ वी थर्टी थोड़ा मुझे थर्टी एफ़ पर अच्छा लगा। ये वीडियो शूट रहा है इनके बैक कैमरे से फोर के में टू एक्स पर। प्रो सीरीज़ में आपको यहाँ पे टेलीफोटो लेंस मिल जाता है, लेकिन आपको नॉन प्रो में टेलीफोटो नहीं मिलता। लेकिन मैं क्वालिटी की बात करूँ, टेलीफोटो लेंस से कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं आता है। चारों का वीडियो काफ़ी अच्छा आता है, डिटेल हो, डायनेमिक रेंज हो, स्किन टोन हो, कलर टोन हो, सब कुछ एक्यूरेट होता है और सनलाइट वगैरह से कोई ज़्यादा रेड टोन का प्रॉब्लम भी नहीं है, तो ओवरऑल सही है। वी थर्टी में थोड़ा सा फेस को डार्क कर देता है अगर आप थोड़ा सा साइड लेते हो या सन से थोड़ा अलग हटते हो। बाकी ओवरऑल मैं बोलूँगा कि चारों की वीडियो टू एक्स पे अच्छी बनती है, चाहे टेलीफोटो हो या ना हो। डिजिटल वाला भी काफ़ी अच्छे से वीडियो शूट करता है, स्किन टोन वगैरह भी ठीक है। बैकग्राउंड में कलर बूस्टिंग थोड़ा वी ट्वेंटी नाइन सीरीज में ज़्यादा होती है। अल्ट्रा वाइड अगर हम टेस्ट करें, ये है अल्ट्रा वाइड चारों की वीडियो में, लेकिन यहाँ पे वी थर्टी प्रो में आपको फोर के सिक्सटी एफ पी एस देखने को मिलता है अल्ट्रा वाइड पे, जो कि बहुत ही ज़्यादा नेक्स्ट लेवल की चीज़ मुझे लगी है, क्योंकि वी ट्वेंटी नाइन प्रो में भी अल्ट्रा वाइड में फोर के सिक्सटी का ऑप्शन नहीं था, टेन एट्टी पी तीनों में था, मतलब V twenty nine, twenty nine pro और वी थर्टी में भी वही है। लेकिन यहाँ पे वी थर्टी प्रो में आपको फोर के सिक्सटी का मिलता है, जो कि मुझे बहुत ही ज़्यादा सही लगा। यहाँ पे ये एक बड़ा एडवांटेज है और एक बड़ा अपग्रेड भी है कैमरे में। अगर आप वी थर्टी प्रो लेने का प्लान कर रहे हो तो आपको फोर के थर्टी मिल जाता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा नेक्स्ट लेवल की चीज़ है। अल्ट्रा वाइड में काफ़ी अच्छी क्वालिटी आ जाती है।
तो ये वीडियो शूट रहा है इन चारों फ़ोन के फ्रंट कैमरे से और फोर के थर्टी, फोर के सिक्सटी का सिर्फ डिफरेंस आपको देखने को मिलेगा। लेकिन क्वालिटी अगर मैं बात करूँ, यहाँ पे फोर के सब में मिलता है, बस वहाँ पे स्मूथनेस मतलब कि जो क्वालिटी फोर के सिक्सटी की होती है वो चीज़ आती है। बाकी क्वालिटी मुझे सिमिलर लग रही है। स्काई अगर मैं बताऊँ, स्काई आप देख सकते हो सेम टू सेम, और यहाँ पे वी थर्टी और वी ट्वेंटी नाइन में मुझे सिमिलर लग रहा है, V twenty nine pro, V thirty pro में सिमिलर लग रहा है। ऑडियो क्वालिटी का अंदाजा होगा आपको, इन चारों फ़ोन के माइक्रोफोन से ऑडियो जा रहा है और काफ़ी दूर करे हो। यहाँ पे एक चीज़ और है, इसमें 0.8x का आपको यहाँ पे देखने को मिलता है वाइड एरिया, जो कि अभी आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे 0.8x का आपको वाइड मिलता है वीडियो, जो कि काफ़ी अच्छी चीज़ मुझे इसकी लगी है। और हाँ, क्वालिटी में मैं बोलूँगा कि चारों सिमिलर हैं। अगर मैं डायनेमिक रेंज की बात करूँ, स्काई के कलर की बात करूँ, कलर बूस्टिंग वाली एक चीज़ और मैंने नोटिस किया, वी ट्वेंटी नाइन सीरीज़ में कलर बूस्ट थोड़ा ज़्यादा हो रहा है, अभी भी आप देख पाओगे। लेकिन वी लेकिन वी थर्टी और वी थर्टी प्रो में कलर बूस्टिंग नहीं हो रही है। ये चीज़ मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी इस फोन की। बाकी वी थर्टी में कलर बूस्टेड, बाकी वी थर्टी में कलर बूस्टिंग कम की गई है। ओवरऑल कैमरा सही है, ऑडियो आपको अंदाजा हो जाएगा। और नेक्स्ट लेवल फ्रंट कैमरा में चारों फोन काफी अच्छे हैं, उन्नीस बीस का फर्क आपको देखने को मिलेगा।
बात करते हैं फोटोज की। यहाँ पे वी ट्वेंटी नाइन प्रो सबसे बेटर काम कर रहा है। स्काई देखो काफी सही से इसने लिया, वहीं वी थर्टी प्रो हल्का सा वॉश आउट हो गया। वी थर्टी भी ओवरऑल ठीक है और वी ट्वेंटी नाइन भी ठीक है, मतलब वी ट्वेंटी नाइन और वी थर्टी सिमिलर लग रहे हैं, वी ट्वेंटी नाइन प्रो ज़्यादा बेटर था। ये इसका वन एक्स और वन एक्स में भी आप देख सकते हो बेटर वी ट्वेंटी नाइन प्रो ने ही फ़ोटो लिया है। स्किन टोन वगैरह थोड़ा सा डार्क कर दिया है इसने, लेकिन ओवरऑल सही है। V thirty Pro का आपको ब्राइट वीडियो फ़ोटो मिलेगा और यहाँ पे थोड़ा सा स्काई वॉश आउट हो रहा है, बाकी ओवरऑल दोनों सही है। यहाँ पे अगर बात करें टेली फोटो की, टेली फोटो सिमिलर ले रहे हैं सारे, लेकिन V twenty nine Pro हो, V twenty nine हो, V thirty thirty Pro सब सिमिलर ले रहे हैं। कलर में आपको फर्क मिलेगा और कलर यहाँ मुझे लगता है V29 थोड़ा सा डार्क फेस को ले रहा है और V29 Pro और यहाँ पे V30 Pro similar लग रहे हैं। V30 भी ओवरऑल अच्छा है। फोटोज में मैं बोलूँगा V29 थोड़ा सा डार्क ले ले रहा है। ये है इसका टेलीफोटो और V30 Pro में 4x का जूम मिलता है, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हो क्वालिटी चारों के हिसाब से काफी अच्छी आ रही है। ये है इसका बुके ब्लर फोटो। ब्लर में चारों फोटोज अच्छी फोटो लेते हैं, कोई नॉइज नहीं होगा, बैकग्राउंड अच्छे से ब्लर होता है। कलर बूस्ट थोड़ा सा V29 ज़्यादा कर रहा है, V29 Pro भी ठीक है, लेकिन V30 और 30 Pro का कलर मुझे ज़्यादा बेटर लगा है क्योंकि यहाँ पे ज़्यादा कलर बूस्ट नहीं हो रहा है। ये चीज़ मुझे काफ़ी अच्छी लगी V30 series की। ये है इसका वन एक्स, वन एक्स में V30 series यहाँ पे बाजी मार रहा है क्योंकि यहाँ पे ज़्यादा कलर को बढ़ा नहीं रहा है बूस्ट करके, तो ये सही लगा। अगर बात करूँ यहाँ पे टेलीफोटो की, टेलीफोटो सही है, लेकिन शेडो वगैरह जो है V30 series में ज़्यादा अच्छे से लिया हुआ, बैकग्राउंड को देखोगे वहाँ भी अच्छा है और कोई नॉइज नहीं है, फॉग नहीं है, फॉगी फोटो होता है वो नहीं है। लेकिन V29 Pro मुझे थोड़ा सा लगता है ये फोर एक्स है, फोर एक्स पे देखो काफ़ी अच्छी डिटेल आ रही है V30 Pro में, बाकी ओवरऑल सही है। अल्ट्रा वाइड, अल्ट्रा वाइड तो ओवरऑल सही है क्योंकि अल्ट्रा वाइड में दोनों कैमरे कम है। ये है इसका वन एक्स वाइड, वाइड में भी आपको ग्रीन हो रोड हो सब कुछ एग्जैक्ट यहाँ पे सेम ही सिमिलर ही मिल रहा है, ज़्यादा कोई फर्क नहीं आ रहा है, ओवरऑल सही है यहाँ पर भी। ये है इसका टेलीफोटो, टेलीफोटो मैं बोलूँगा V30 30 Pro ज़्यादा बेटर डायनेमिक रेंज ले रहा है और यहाँ पे ज़्यादा डिटेल ले रहा है पेड़ों पे पीछे आप देखोगे V29 Pro थोड़ा सा नॉइज ले रहा है। ये है इसका अल्ट्रा वाइड, अल्ट्रा वाइड में देखो यहाँ पे V29 फिर से कलर बूस्ट कर रहा है। ये है इसका वन एक्स वाइड, वाइड में ओवरऑल V29 Pro ने फिर से बेटर रिजल्ट दिए हुए हैं। बाकी मुझे लगता है कि चारों सिमिलर हैं और ज़्यादा कोई फर्क यहाँ पे अल्ट्रा वाइड हो या वाइड में नहीं देखने को मिल रहा है। बाकी थोड़ा सा V29 Pro sky थोड़ा सही से ही ले रहा है। ये इसका टेलीफोटो लेंस, टेलीफोटो में मुझे जो लगता है V30 Pro मुझे थोड़ा बेटर लगा, फोर एक्स का जूम इसने लिया हुआ है, बाकी टू एक्स सब है लेकिन V30 Pro four X है। ये इसका वन एक्स है, क्लोजअप शॉट है, तो यहाँ पे क्लोजअप में मुझे V29 Pro थोड़ा सा ज़्यादा कलर वैसा लगा है। आप यहाँ पर भी देखोगे टेलीफोटो में भी V29 Pro का फोटो जो है वो थोड़ा फिल्टर वाला लग रहा है नज़दीक से खींचने के बाद, बाकी V29 30 30 Pro काफ़ी अच्छे से फोटो को ले रहे हैं। ये है इसका क्लोजअप शॉट। क्लोजअप में मैं एक चीज़ बोलूँगा कि चारों फोटोज़ अच्छी लेते हैं, डिटेल अच्छी लेते हैं, कलर टोन अच्छा लेते हैं, लेकिन V29 Pro थोड़ा सा आर्टिफिशियल फोटो लगा रहा है। ये है इसका सेल्फी। सेल्फी में बोलूँगा भाई सबसे बेटर जो क्वालिटी है V30 और 30 Pro की मुझे लगी है। हाँ 30 Pro ने थोड़ा सा डार्क फेस को कर दिया है, लेकिन उससे प्रॉब्लम नहीं है, फोटो में डिटेल्स अच्छी है। बाकी V29 से भी अच्छी है लेकिन 30 बेटर है।
तो वीडियो अच्छी लगी है, चैनल अच्छा लगा तो सब्सक्राइब कर सकते हो ऐसे ही वीडियोस के लिए। और हम लोग काफ़ी ज़्यादा भी और भी वीडियोस लाने वाले हैं, काफ़ी ज़्यादा पेंडिंग वीडियोस है, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और हम लोग टेन के सब्सक्राइबर का टारगेट रखते हैं, उसको भी पूरा कर देना। तो फिर गाइस मिलते हैं किसी और नई एक्साइटिंग वीडियो के साथ।